सिचुएशन कुछ ऐसी है कि आपकी किसी के साथ फाइट हो गई है, आपका किसी के साथ झगड़ा हो गया। हेलो ब्यूटीफुल पीपल, कैसे हैं आप? मैं एकदम अच्छी और उम्मीद करती हूँ आप भी अच्छे होंगे। अच्छा तो आज का जो टॉपिक है वो ये है कि किसी से बिना बात किए फाइट कैसे solve करें। तो सिचुएशन कुछ ऐसी है कि आपकी किसी के साथ फाइट हो गई है, आपका किसी के साथ झगड़ा हो गया है। अब वो कोई कौन है? कोई आपका बड़ा करीब का है, आपकी बहन हो सकती है, आपका भाई हो सकता है, आपकी मम्मा पापा हो सकते हैं, आपका कोई रिश्तेदार हो सकता है, आपका कोई फ्रेंड हो सकता है, कोई भी आपका लव्ड वन हो सकता है, ठीक है। तो आपकी उससे हो गई बेसिकली झगड़ा हो गया है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अब इस झगड़े को solve करना है। तो देखो, जब झगड़ा होता है ना तो एक बंदा दूसरे बंदे को कुछ बोलता है, दूसरा बंदा दूसरे बंदे को कुछ बोलता है, तो दोनों के बीच में लड़ाई हो जाती है और वो उससे बात नहीं करता, वो उससे बात नहीं करता, तो ऐसे ऐसे क्या होता है, बातें एक दूसरे के बीच में बात होना बंद हो जाती है। तो सिचुएशन कुछ ऐसी है कि सामने वाला आपसे बात नहीं कर रहा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, उस पर्सन के लिए रोज़ एक थॉट क्रिएट करनी है, ठीक है। अपने माइंड में एक थॉट क्रिएट करनी है कि ये सामने वाला इंसान तो बहुत अच्छा है, ये तो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, या ये तो मेरी प्यारी बहन है, ये तो मेरा प्यारा भाई है। मतलब ऐसी थॉट क्रिएट करनी शुरू कर दो सामने वाले के लिए। और जो भी आपका झगड़ा हुआ है ना, तो मन में सोचो कि यार गलतियाँ तो इंसान से ही होती है ना, चलो मैंने तुम्हें माफ़ किया और गलतियाँ तो इंसान से ही होती हैं, तो तुम भी मुझे माफ़ कर दो। मन में सोचो, ठीक है। आप उसको मुंह पे नहीं बोल पा रहे हो, आपके बीच में इतनी बड़ी ईगो प्रॉब्लम आ गई है, तो कोई बात नहीं, आप अपने मन में माफ़ी मांग लो, मन में माफ़ कर दो, मन में माफ़ी मांग लो, ठीक है। पाँच दिन ये लगातार करो और पाँच दिन मैंने ज़्यादा बोले हैं, ठीक है, इससे पहले ही आपको रिजल्ट मिल जाएगा। अब आप बोलोगे तुम इतने कॉन्फिडेंस से कैसे कह रही हो। देखो, मैं आपके साथ कोई भी चीज़ ना ऐसे ही शेयर नहीं कर देती हूँ, मतलब मेरे साथ ये सब हुआ है, मैंने खुद आजमाया है, खुद मैंने ये किया है, तभी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और मुझे इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं। पता है, मैं अपनी स्टोरी बताती हूँ आपको। मैं बचपन में ना, बचपन में नहीं, मतलब थोड़ी बड़ी हो गई थी, जब इंसान टीन एज में होता है ना, वो अपने कंट्रोल, वो उस टाइम बड़ा जोश में होता है और उसके काफ़ी झगड़े जो हैं उस टीन एज की एज में ही होते हैं। तो मेरे भी ना उस टाइम पे हर एक से झगड़ा हो जाता था, किसी को भी कुछ भी बोल देती थी, फाइट हो जाती थी। अब सामने वाला ना, उनमें बोलने में ना ज़्यादा बोल देती थी सामने वाले को, और सामने वाले को बुरा लग जाता था, वो मेरे से बात करना बंद कर देते थे। तो फिर ना मैं मतलब झगड़ा तो कर देती थी उस टाइम, गुस्से में कुछ भी बोल दिया, लेकिन बाद में फ़ील भी होता था कि यार वैसे नहीं बोलना चाहिए था उसको। तो फिर ना मैं कुछ दिन तो बुरा लगता था, मैं उसके बारे में अच्छा वो तो ऐसे है, गंदा है, वो ऐसे है, वो अच्छी नहीं है, वो ये है। बट कुछ दिन बाद ना मैं उस इंसान के बारे में ना पॉजिटिव बोलना शुरू कर देती थी मन में, अच्छा अब आप मुझे ना माफ़ कर दो, क्योंकि फिज़िकली जाके बोल नहीं सकती थी, ईगो प्रॉब्लम भी थी। तो मैं मन में ना उस इंसान से माफ़ी मांग लेती होती थी। और पता है कुछ दिनों बाद ना मुझे सामने वाले का खुद से मैसेज आता था या सामने वाला मुझे खुद से बुलाता था, ऐसा होता था मेरे साथ। तो आज भी जब मेरे से मेरा किसी से झगड़ा हो जाता है ना तो मैं मन में उससे माफ़ी मांग लेती हूँ या मैं मन में उसको माफ़ कर देती हूँ। तो ये चीज़ मैं हमेशा करती हूँ और मेरा आज़माया हुआ ये मतलब एक नुस्खा नुस्खा समझो या आप इसको कुछ भी समझो, ये बहुत पावरफुल है। इसमें एक्चुअली होता क्या है, एनर्जीज काम करती हैं। आपके माइंड की एनर्जी, आपके माइंड की एनर्जी उसके माइंड तक जाती है, पॉजिटिव एनर्जी। और जब उसको पॉजिटिव एनर्जी मिलती है ना तो सामने से भी पॉजिटिव ही एनर्जी आती है। अगर आप नेगेटिव भेजोगे तो सामने से नेगेटिव आएगी, अगर आप पॉजिटिव भेजोगे सामने से पॉजिटिव आएगा। तो जब पॉजिटिव एनर्जी, जब आपकी पॉजिटिव एनर्जी उस तक जाती है ना, आप यकीन नहीं करोगे वो बंदा खुद से आपको मैसेज करेगा, वो बंदा खुद से आपको आपसे बात करने आएगा और आप हैरान हो जाओगे, यार शिवानी ने बोला तो था बट ये सच में हो गया यार। आप आप मुझे मैसेज, आप मुझे कमेंट करके बताना अगर आपके साथ ये होता है ना, तो आप पक्का मुझे कमेंट करके बताना और प्लीज़ मेरे साथ शेयर करना। और बस इतना ही आज के लिए। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। और फिर मिलेंगे एक ऐसी अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए रखें अपना बहुत बहुत ख्याल और thank you so much for watching.